नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस cricket स्पेशल वीडियो में। आज हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले की, जो ब्रिस्बेन के गाबा स्टेडियम में खेला जाएगा। अब हम भारत के number one cricket match tipper द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट cricket मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि आज का मैच कौन जीतेगा। ऑस्ट्रेलिया की टीम हाल ही में पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज हारने के बाद इस टी ट्वेंटी सीरीज में जीत की शुरुआत करना चाहेगी। अस्थायी कप्तान जोस इंग्लिस के नेतृत्व में टीम का लक्ष्य एक संतुलित और बेहतर प्रदर्शन करना है, ताकि वनडे की गलतियों से सबक लेते हुए एक मजबूत खेल दिखाया जा सके। इस वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। वहीं दूसरी ओर पाकिस्तान की टीम के हौसले बुलंद हैं। दो दशक बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज जीतकर पाकिस्तानी टीम आत्मविश्वास से भरी हुई है और टी ट्वेंटी में भी इसी जीत की लय को बनाए रखना चाहेगी। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी सौ प्रतिशत मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Australia toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। ऑस्ट्रेलिया की टी ट्वेंटी टीम में इस बार तेज गेंदबाज नाथन एलिस और ऑलराउंडर टिम डेविड को शामिल किया गया है। बल्लेबाजी की जिम्मेदारी ज्यादातर Josh Inglis, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis और टिम डेविड जैसे खिलाड़ियों पर होगी। जोस इंग्लिस ने इस साल स्कॉटलैंड के खिलाफ शानदार शतक लगाया था और इस सीरीज में भी उनका प्रदर्शन देखने लायक हो सकता है। गेंदबाजी में ऑस्ट्रेलिया की ओर से Spencer Johnson, Nathan Ellis, Sean Abbott और एडम जंपा अहम भूमिकाएं निभाएंगे। खासतौर से एडम जंपा की बात करें तो इस साल उन्होंने अपने किफ़ायती गेंदबाजी के साथ बारह मैचों में उन्नीस विकेट चटकाए हैं, जो ऑस्ट्रेलिया के लिए एक मजबूत हथियार साबित हो सकते हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में द गब्बा, ब्रिस्बेन मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर पैंतालीस से बावन के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर फिफ्टी ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर एक सौ पचास से सौ अस्सी के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम ज़रूर बताएं। अब बात करें पाकिस्तान की बल्लेबाजी की तो उनकी टीम में मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम और उस्मान खान जैसे बल्लेबाज प्रमुख भूमिका निभाएंगे। बाबर आजम ने इस साल टी ट्वेंटी में शानदार प्रदर्शन करते हुए सात मैचों में दो सौ पैंसठ रन बनाए हैं और एक अर्धशतक भी उनके नाम है। गेंदबाजी में पाकिस्तान का तेज गेंदबाजी आक्रमण भी काफ़ी मजबूत है, जिसमें शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, हारिस रऊफ और अब्बास अफरीदी जैसे गेंदबाज शामिल हैं।
हारिस रऊफ ने इस साल छह मैचों में बारह विकेट लिए हैं और उनकी किफ़ायती गेंदबाजी ने भी टीम को कई मौके दिलाए हैं। जीतेगी। यह मैच गाबा के मैदान पर खेला जाएगा, जहां का पिच तेज गेंदबाजों को मददगार साबित हो सकता है। इस मैदान पर ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा रहा है। पिछले चार मैचों में ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को लगातार हराया है, जिससे टीम को यहां आत्मविश्वास मिलेगा। तो दोस्तों, देखना दिलचस्प होगा कि क्या ऑस्ट्रेलिया अपनी पिछली हार से उबर पाएगा या फिर पाकिस्तान अपनी जीत की लय को जारी रखेगा। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये प्रीव्यू पसंद आया होगा। अगर हाँ, तो हमें फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद और हमें सुनते रहिए।
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।